रात को सोते समय लहसुन खाएं, तीन दिन में ही फर्क दिखने लगेगा। नमस्कार दोस्तों, लहसुन के गार्लिक के हमारी आयुर्वेद की किताब चरक संहिता के अनुसार आज मैं आपको 51 इक्यावन फायदे बताने वाला हूं। हमारे घर में बड़े बुजुर्गों को, इवन आजकल के नौजवान युवकों को, युवतियों को जितनी भी तरह की बीमारियां होती हैं वो सिर्फ लहसुन के अलग-अलग तरीके के प्रयोग से ठीक हो सकती हैं। बस खाली लहसुन खाने से ना आपको फायदा नहीं होगा। अलग-अलग जड़ी बूटियों के साथ में अलग-अलग तरीके से और अलग-अलग समय पर और अलग-अलग मात्रा में आपको प्रयोग करना होता है। तो पूरी जानकारी दूंगा विस्तार पूर्वक, अंत तक वीडियो को जरूर देखें। आठ मिनट की वीडियो रहेगी, लेकिन इससे महत्वपूर्ण वीडियो शायद आपकी जिंदगी में दूसरी कोई हो ही नहीं सकती। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूं, मेरा motivation अप होता है, मेरा इंस्पिरेशन बढ़ता है। तो कृपया करके लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं किसी भी बीमारी से संबंधित, उसकी नोटिफिकेशन, उसकी जानकारी आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। पहले फायदे के बारे में बात करूं लहसुन खाने के, तो अगर आपको या फिर आपके घर में किसी को भी ऐसा लगता है कि हार्ट वाली साइड में दर्द हो रहा है या फिर हार्ट अटैक हो चुका है, है ना, हृदयघात की समस्या हो चुकी है या लगता है कि हो सकती है। इवन आजकल के आपको पता है कि बहुत सारे लोगों को टीवी में भी आप देखते होंगे कि बहुत ज्यादा हृदयघात की समस्या हो रही है। तो लहसुन के बीच में ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो कि खून को एक तो पतला रखती हैं और ब्लड सर्कुलेशन को बॉडी में इंप्रूव करती हैं और साथ में बैड कोलेस्ट्रॉल को आपके खून के अंदर और आपकी जो ये जो नसें होती हैं ना, आर्टरीज होती हैं, उनके अंदर बढ़ने नहीं देती है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको लहसुन का प्रयोग करना है, लेकिन किस तरह से प्रयोग करना है ये जानकारी होनी बहुत आवश्यक है। दोस्तों सबसे पहले आपको ना जो ये पहाड़ी लहसुन होता है, दो तरह के लहसुन मार्केट में मिलते हैं, आपको पहाड़ी वाला लहसुन लेके आना है। पहाड़ी वाला लहसुन इस तरह का होता है जैसे मैंने आपको अभी वीडियो में दिखाया था, इसको आपको छील लेना है। और ये मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में वीडियो में सिर्फ दिखाने के लिए छीला, लेकिन ये जो आप कलियां देख रहे हैं ना स्क्रीन में पांच, इसकी सिर्फ एक ही कली आपको लेनी है, एक, ये जो पांच देख रहे हैं मेरे हाथ में, इसकी एक लेकर के आपको क्या करना है, इसको कूट लेना है पत्थर की लंगरी में। और अर्जुन की छाल होती है ना दोस्तों, वो आपको आयुर्वेद या पंसारी की दुकान पे मिलेगी किसी भी, वो आपको लेकर के आनी है। उसको अर्जुन की छाल को पांच ग्राम की मात्रा में लेकर के बीच में आपको लहसुन डाल देना है एक कूट करके, जो लहसुन है ये। और साथ में आपको क्या करना है दोस्तों, बीच में 100 मिलीलीटर की मात्रा में पानी डाल करके इसको पकाना है, लहसुन को भी अर्जुन की छाल को भी। जब आपका पानी दोस्तों 25 मिलीलीटर सिर्फ बचेगा, इसका अगर आप सेवन करते हैं हफ्ते में चार बार, और हृदयघात के पेशेंट्स के लिए तो इतना बेहतरीन होता है, हाई ब्लड प्रेशर के लिए ये चीज इतनी बेहतरीन होती है कि क्योर कर देती है। मैं ट्रीट करने की बात ही नहीं कर रहा, सिर्फ क्योर करने की बात कर रहा हूं, पूरी तरह से क्योर कर देती है।
इसके अलावा दोस्तों शहद और हनी का प्रयोग अब मैं आपको बता रहा हूं कि आप किस तरह से लहसुन का और शहद का प्रयोग कर सकते हैं। लहसुन जो होता है जब वो शहद के साथ में मिलता है ना तो उसके फायदे पुरुषों के लिए बहुत बेहतरीन होते हैं और महिलाओं के लिए भी। पहले आइए जानते हैं कि पुरुषों के लिए कौन से फायदे होते हैं। जिन पुरुषों को दोस्तों अंदर की कमजोरी, थकान, दुर्बलता, आलस्य रहती है, किसी भी तरह की रात को देर देर तक जाके गंदी गंदी फिल्में देखते हैं आप अश्लील, उसके कारण आप समझ पा रहे होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। तो इसके कारण से अगर आपको समस्या है तो शहद का लहसुन के साथ में, एक लहसुन की कली के साथ में आपको जरूर प्रयोग करना चाहिए। आइए जानते हैं अगले फायदे के बारे में। दोस्तों यहाँ पे महिलाओं के लिए मैं फायदे बता रहा हूं जिनको बहुत ही ज्यादा पीरियड्स में प्रॉब्लम होती है। किसी भी तरह की अगर आपको मासिक धर्म में समस्या होती है तो लहसुन की तीन से चार कलियां लेकर के छोटे-छोटे टुकड़े करके 100 मिलीलीटर की मात्रा में पानी लेकर के आपको इसको तब तक पकाना है जब तक ये आपका पानी उबल उबल नहीं जाता है, बॉईल नहीं हो जाता है। उसके बाद ठंडा करके आपको ये पानी ना, जब आपको पेन बहुत ज़्यादा होता है उस टाइम पे आपको इसके बीच में शतावरी का चूरन, जो कि बहुत आसानी से पंसारी या आयुर्वेद के स्टोर पे मिल जाता है, वो आधे चम्मच की मात्रा में यानी कि दो ग्राम की मात्रा में मिला करके आपको कंज्यूम कर लेना है, पी लेना है। बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से आपका दर्द गायब करेगा। किसी को नियमित रूप से मासिक धर्म नहीं आते हैं उसमें भी ये बहुत फ़ायदा बहुत फ़ायदा पहुंचाता है और यूट्रस की जो वॉल होती है उसको भी हेल्दी रखने में ये मदद करता है। इसके अलावा दोस्तों ये बॉडी में एस्ट्रोजन के लेवल को और प्रोजेस्टेरोन के लेवल को और टेस्टोस्टेरोन के लेवल को भी मेंटेन करने में और साथ में दोस्तों ये जो पानी है और साथ में मेंटेन करने के साथ साथ में बैलेंस रखने में बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से मदद करता है। इसके अलावा अगर आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं होती है उसमें भी लहसुन की कली आपको हल्के गुनगुने पानी के साथ में कंज्यूम करनी चाहिए। तांबे के बर्तन का पानी होना चाहिए। अन्य इसके फायदों के बारे में बात करूं, अगर आप एक कली ही खाते हैं उससे ज़्यादा नहीं लेना है। गर्मी में तो आधी कली खाएं, सर्दी में एक कली का सेवन करें। जो मैं पानी छान के आपको दिखा रहा हूं, इसका सेवन करने से दोस्तों खून की कमी, कैल्शियम की कमी भी दूर होती है, साथ में फंगल इन्फेक्शन है तो आप इस पानी से नहा भी सकते हैं। इसके कितने फायदे देखो मैं आपको बता रहा हूं। इसके अलावा अगर आप लहसुन की कली को चबा करके खाते हैं तो सर्दी के मौसम में क्या होता है, अभी तो गर्मियों का मौसम मान लीजिए अगर चल रहा है आपकी एरिया में, तो गर्मियों में तो मैंने आपको फायदे बता ही दिए, लेकिन सर्दियों में भी ये बहुत फायदेमंद होता है। इसका सर्दियों में कैसे फायदेमंद होता है दोस्तों, सर्दियों के मौसम में आपके शरीर को हीट देने में, गर्मी देने में, क्योंकि लहसुन की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, तो ये सर्दियों में आपके शरीर को, बॉडी को हीट देने में मदद करता है। इसके अलावा दोस्तों स्वप्न दोष की समस्या जो पुरुषों में होती है उसमें भी ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। बस प्रयोग कैसे करना है कि रात को सोने से पहले पुरुषों को एक कली लहसुन की चबा करके खा लेनी चाहिए हफ्ते में तीन दिन, तो ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होता है, आपको स्वप्न दोष की समस्या से पूरी तरह से निजात तो नहीं दिलाएगा, लेकिन हाँ बहुत हद तक कम कर देता है। और वो नेचुरल सी चीज़ है, आप घबराएं नहीं कि मुझे ऐसा हो जाता है तो मैं मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो गई, नहीं, वो नेचुरल फिनोमिना है, सभी पुरुषों के साथ होता है, तो आपको घबराना नहीं है। दोस्तों इसके अलावा मैं अगले फ़ायदे के बारे में बात करूँ लहसुन को सेवन करने के, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है ऐसे लोगों के लिए जिनकी इम्यूनिटी, जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। जो लहसुन होता है वो दोस्तों आरबीसी और डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल्स को और टी लिम्फोसाइट्स को हमारे खून के अंदर बढ़ाने में मदद करता है, जिससे कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत हद तक बढ़ जाती है। लहसुन के अगले फायदों के बारे में बात करूं तो इस तरह से आपको गैस पे भून लेना लहसुन को। लहसुन को भूनने के बाद में सिर्फ एक से दो कली, अगर आप दोस्तों हल्के गुनगुने गाय के दूध पीने के आधे घंटे के बाद चबा करके खाते हैं रात को सोते समय या सुबह, सिर्फ एक या दो कली ही खानी है मैक्सिमम। अगर गर्मी का मौसम है तो एक खाएं, सर्दियों के मौसम में बर्फ़ पड़ती है तो दो खा सकते हैं, उससे ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं खाना है, गर्म होता है। तो दोस्तों ऐसा करने से जिनको जॉइंट पेन, नी पेन, गठिया की समस्या, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, अर्थराइटिस की समस्या, हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है, विटामिन डी और कैल्शियम की कमी है, ऐसे लोगों की जिनकी ग्रीस खत्म हो चुकी है, बड़े बुजुर्ग जो होते हैं जिनको घुटनों में, टखनों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, ऐसे लोगों के लिए ये लहसुन की कली भून करके, जैसे मैं गैस पे भून रहा हूँ इस तरह से अगर आप भून लेते हैं और इसका प्रयोग करते हैं तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों आपको अच्छे खासा भून लेना है इसको, उसी के बाद में प्रयोग करना है। और अगर ये आप भुना हुआ लहसुन खाते हैं तो ये पुरुषों के लिए भी जो अंदर की ताकत, कमजोरी, दुर्बलता होती है उनको भी दूर करने में मदद करता है। बस एक ही लहसुन की कली। अब देखिए इस, इस पूरे गुच्छे में आपको 10 से 12 कलियां मिल जाएंगी, लेकिन आपको सिर्फ एक ही कली का प्रयोग करना है। मुझे उम्मीद है कि लहसुन के फायदे जान करके रात को सोते समय लहसुन खाएं, तीन दिन में ही फर्क दिखने लगेगा। इसके फायदे जान करके आपको बेहद ही खुशी हुई होगी। धन्यवाद। चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो में इसी तरह की अच्छी जानकारी लेके।